हेलो फ्रेंड, मैं मिथुन, आप सभी को आपके चैनल easy gardening plan में स्वागत है। फ्रेंड, मैं आज आपसे शेयर करूंगा कैसे आप अपने पुराना जो चिली का प्लांट होता है उससे ढेर सारे चिली पा सकते हैं। तो वैसे तो ये जो chili plant है, अपने इस मैंने इसको रिपोर्ट किया है। इसका इसके ऊपर मैंने जो अब जब इसको प्लांटिंग किया था, इसके ऊपर मैंने वीडियो छोड़ा था, अगर किसी ने देखा होगा तो समझ पाओगे। इसे मैंने एक प्लास्टिक का वाइट कंटेनर में एक साथ चार पांच पौधे को लगाया था। देखिए, आप देख सकते हैं एक साथ कितने सारे पौधे हैं। एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ है शायद, आठ। मैंने इसे प्लास्टिक के कंटेनर में लगाया था। तो ये बहुत ही बड़ा हो, मैंने मतलब ये बहुत बड़ा हो गया था और इसमें बहुत सारे चिली हुआ था, लेकिन ये अभी पुराना हो गया था। इसमें इसका रूट बहुत भर गया था, रूट बाउंड भी हो गया था। तो मैंने ऐसे इसको फिर से मैंने इसको एक प्लास्टिक का बाल्टी में इसे रिपोर्ट किया था। और अभी देखिए इसमें ढेर सारे कितने अच्छे लग रहा है ये सब चिली एक साथ कितने सारे। देखिए, वाइट है, ग्रीन है, रेड है। यहाँ से दो चार पांच वैरायटीज़ का यहाँ पे चिली है, एक साथ ही सब हो रहा है, आप देख सकते हैं। तो जब मैं वो वाइट कंटेनर से इसको यहाँ पे शिफ्ट किया तो इसका जो रूट था वो बहुत ही बढ़ गया था। तो मैंने वो रूट को रूट रूट बॉल को छोटा करा, कोई शार्प छुरी से उसको छोटा करके फिर मैंने इस बाल्टी में इसको शिफ्ट किया। और इसमें जो मिट्टी है, मैंने वर्मी कंपोस्ट वर्मी कंपोस्ट भी दे सकते हैं। और जो मैंने तो यहाँ पे जो किचन वेस्ट है वही सब डाला, और जो मास्टर किक है मैंने उसको भी इसमें मिक्स किया। और फिर देखिए इसका रिज़ल्ट आपके साथ है, आपके सामने कितने सारे चिली अभी इसमें है।
और एक बात, अगर आपके पास भी ऐसे कोई पुराना चिली प्लांट है तो प्लीज़ प्लीज़ उसे उखड़ के फेंकिए मत, उसे कोई दूसरे पॉट में शिफ्ट कर दो। और एक तो थोड़ा सा जो पहले वाला जो पॉट है उससे थोड़ा बड़ा शिफ्ट कर दो और उसमें थोड़ा खाद मिला दो, तो उसमें भी देखिए फिर से इसका ग्रोथ होगा। और इसे एकदम धूप अच्छा लगता है तो इसे धूप में रखिए। और एक बात, इसमें ना हर सुबह इसमें स्प्रे करिए पानी का, जो इसमें ढेर सारे जो कीड़े मकोड़े रहता है ना वो भी नहीं लगेगा। और इसका जो ढेर सारे बीमारी होता है वो भी नहीं होगा। तो इसे धूप में रखिए और इसमें पानी का स्प्रे कीजिए सुबह टाइम, सुबह शाम दोनों टाइम, हर रोज़ कीजिए, नहीं तो एक दो दिन छोड़ कर कीजिए। देखिए यहाँ पे भी देखिए, मैं दिखा सकता हूँ कितने सारे मिर्च है यहाँ पे, यहाँ पे भी है। देखिए देखिए फिर ये भी मेरा एक पुराना प्लांट है, देख सकते हैं, इसे भी मैंने रिपोर्ट किया है। तो देखिए इसमें भी कितना सारे, इतने छोटे से प्लांट में कितने सारे चिली आ रहा है। और देखिए इसका साइज़ भी थोड़ा पहले से बड़ा हो गया है और मोटा हुआ है। और ये भी इधर भी है, है इसमें भी देखिए अभी फ्लावर आ रहा है। और ये जो चिली देखिए कितना मोटा और कितना बड़ा है, देखिए इसका भी साइज़ देखिए। ये भी मेरा पुराना, ये तो बहुत दिनों से है मेरे पास। इसमें बहुत सा, बहुत बार इसमें चिली आया है, बहुत बार। ये बहुत ही पुराना है, इससे भी पुराना है, इससे भी, इससे भी पुराना प्लांट वो था। तो फ्रेंड, मैंने शेयर किया कैसे आप अपनी पुराना जो चिली का प्लांट है उससे ढेर सारे चिली पा सकते हैं। तो फ्रेंड, कैसा लगा मेरा ये वीडियो? अगर अच्छा लगे तो लाइक कमेंट शेयर कर देना, और जो मेरे चैनल है प्लीज़ उसे भी सब्सक्राइब कर देना, और हाँ बेल बटन को भी क्लिक कर देना ताकि जो नेक्स्ट वीडियो होगा वो आपके पास फटाफट पहुंच जाए। तब तक के लिए थैंक यू फ्रेंड, खुश रहिए।